Hello friend, welcome to my channel The Technical Intro. Please subscribe my channel and click on the bell icon as soon as possible for more and get notification. दोस्तों मैं हूं Rajkumar, आप लोग देख रही है The Technical Intro. दोस्तों मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बटन में ये जो बेल आइकन है इसको ज़रूर प्रेस कीजिए इसी तरह वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों आज हम आपको दिखाएंगे HP M one zero zero five multifunction printer है और एक मोनो printer है। ये बहुत साल चलते हैं और बहुत हार्डी printer है। तो इस, इस printer में कभी-कभी एक इशू आप लोग फेस करते हैं कि एक पेज में आधा लाइट आधा डार्क, एक ही पेज में आधा लाइट आधा डार्क इस तरह का फेस करते हैं, लेकिन इस तरह कोई सेटिंग्स है नहीं। तो हम क्या करेंगे, पहले इसको एक डेमो रिपोर्ट निकालते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो देखिए, चलिए डेमो रिपोर्ट जो है वो दिखाते हैं कि कैसे आ रहे। ये देखिए डेमो रिपोर्ट हमने printer लिया, इस सिस्टम से, printer से ले सकते हैं, सिस्टम के साथ कनेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इसमें कितना अच्छे डेप्थनेस से बहुत अच्छा प्रिंट है, कोई दिक्कत नहीं है। छोटा से छोटा इधर अक्षर भी ठीक से दिखाई दे रहा है, मतलब printer का जो कोई भी इशू नहीं है। तो कभी-कभी क्या होता है कि जो बोल रहे थे एक ही पेज में आधा लाइट आधा डार्क जो ऑप्शन है वो क्यों आ जाते हैं और इसको आप कैसे repair कर पाएंगे, वो भी कोई पार्ट चेंज किया बगैर, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, देखिए वो जो डेमो पेज हमने निकाला था उसको एक बार हम एक कॉपी निकालते हैं। तो स्टार्ट कॉपी हमने बटन को प्रेस करते हैं। देखिए इसमें दिखा रहा है कॉपी वन, हमने एक कॉपी निकाला है तो इसलिए एक दिखा रहा है। अभी कॉपी होगा, सॉरी दो पेज अंदर चले गए, कोई बात नहीं है, नो प्रॉब्लम। ये देखिए एक ही पेज में देखिए एक से दो इंच के अंदर लाइट एंड डार्क। तो मैंने तो इस तरह का कोई सेटिंग्स किया नहीं था। अगर आप लोग हैं तो इसको डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स करके देख सकते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए scanner का जो ऑप्शन है इधर बहुत सारा स्क्रैच है, इधर कोई स्क्रैच नहीं, देखिए नीट एंड क्लीन। ये देखिए जस्ट इस ऑप्शन में देखिए, देखिए इधर बहुत सारा स्क्रैच है, क्योंकि ये जो printer है ना ये सालों साल चलते हैं और बहुत सारा ऐसा बहुत सारा फ्रेंड है कि इसको आ, जीरोक्स के तरह यूज़ करते हैं और थोड़ा ये कम बजट में है, इसलिए छोटे छोटे दुकान में जीरोक्स की कॉपी कर देते हैं। बहुत अच्छे। तो हम क्या करेंगे, पहले स्टोप हम तीन चार स्टेप में दिखाएँगे कि इसको कैसे रिपेयर कर पाएँगे। तो पहले ये देखिए, ये जो क्लीनर है ना, हम क्लीनर को इधर यूज़ कर रहे हैं और आप लोग क्लीनर यूज़ कर रहे हैं तो अच्छा क्लीनर मार्केट पे मिल जाते हैं तो वो यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों एक बात आपको ध्यान पे रखना होगा कि आपका ये जो क्लीनर है ना, वो ज़्यादा अल्कोहल बेस्ड ना हो। अगर ज़्यादा अल्कोहल बेस्ड क्लीनर आप यूज़ करते हैं तो क्या होगा, scanner के ऊपर, मतलब ये जो ग्लास के ऊपर अगर कोई स्पॉट आ गया ना, तो जितने बार आप कॉपी करेंगे ना, तो आपका कॉपी के ऊपर एक स्पॉट आने के वजह से काली इंक जो है, इंक ज़्यादा वेस्टेज होगा और जो प्रिंट निकालेगा उधर वाइट पेज के आ, नहीं, थोड़ा ब्लैक शैडो प्रिंट होगा, इसलिए आपका जो कॉस्टिंग है वो बढ़ जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। तो चिंता मत कीजिए, अच्छी तरह क्लीन कीजिए और ज़्यादा अल्कोहल बेस्ड क्लीनर मत यूज़ कीजिए। और ज़्यादा कम दाम का इधर क्लीनर यूज़ करते हैं तो वो भी पानी वगैरह हो से तो जो scanner है वो ख़राब हो सकते हैं, इसलिए बी केयरफुल। तो हम क्या करेंगे, दोबारा इसको हम हटा देते हैं स्टिकर को। हटाने के बाद देखिए इधर एक स्क्रू है, जो स्क्रू हम खोल देंगे और scanner का नीचे वाला ऑप्शन जो है ना, वो वाला ऑप्शन हम क्या करेंगे, ठीक से क्लीन कर देंगे। तो इसके लिए आपको थोड़ा सामने पुश करना होगा, तो ये वाला ऑप्शन जो है खुल जाएगा और ये जो केबल है, केबल को हम डिस्कनेक्ट कर देंगे। डिस्कनेक्ट करने के बाद ये ऑप्शन अलग हो जाएगा। देखिए ये अलग हो चुका है। और ये देखिए, ये जो फीडर है एक मैग्नेट के अंदर जुड़े रहते हैं, क्योंकि इधर मैग्नेट जो है इसलिए दिया जाता है कि अगर ज़्यादा वोल्टेज आ गया ना, ये थोड़ा कंट्रोल कर देते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। और इसको हम निकाल देते हैं और बाकी जो जितने सारे स्क्रू है, स्क्रू को हम रिमूव कर देंगे, खोल देंगे, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, बाकी जितने सारे स्क्रू है, स्क्रू को हम निकाल देते हैं इस तरह। पाँच छः स्क्रू रहते हैं टोटल। ये ऊपर का जो ऑप्शन है इसको हटा देते हैं, खोलने में थोड़ा इजी होगा। इस तरह जो स्क्रू है, हर एक स्क्रू को हम निकाल देते हैं।
और जब स्क्रू को निकाल देंगे पूरा तो इसी तरह हमने हर एक स्क्रू को निकाल दिया। तो आपको पीछे दो लॉक मिलेगा प्लास्टिक का ही। ये लॉक को थोड़ा अपनी तरफ खींचिए बाहर के अंदर, बाहर के पर, और बाहर खींचते हैं तो इसको अनलॉक कर सकते हैं। और अब क्या करेंगे इस पार्ट को बी केयरफुली इसको थोड़ा इस तरह हम उल्टा करके नीचे वाला जो ऑप्शन है ना, इसको भी हम ठीक से क्लीन कर देंगे। इस तरह हम क्लीनर की स्प्रे कर देते हैं पहले, और अब हम क्लीन कर देंगे। दोस्तों आप इधर टिश्यू पेपर यूज़ कर सकते हैं, कॉटन यूज़ कर सकते हैं, कोई हार्ड कपर इधर यूज़ मत कीजिएगा, नहीं तो स्क्रैच आ सकते हैं। अगर स्क्रैच आ गया ना तो printer क्वालिटी जो है वो डैमेज आ जाएगा, printer ख़राब हो सकते हैं, scanner, तो तब जाके आपको उसका ये चेंज करना पड़ेगा और ये महंगा भी है। तो इस तरह हम क्या करेंगे, क्लीन कर देंगे पूरा, और बार-बार बोलते हैं बी केयरफुल। अब इसको थोड़ा साइड में रख देते हैं और जो नेक्स्ट स्टेप है इधर अब देखिए, इसको हम थोड़ा क्लीन कर देंगे सॉफ्ट ब्रश के साथ। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, ये देखिए ये जो लैंप है ना, scanner का जो लैंप है, इसको लैंप कहते हैं। इस लैंप को हम कॉटन कपड़े के साथ या कोई आपका पास सॉफ्ट ब्रश तूली टाइप का है तो कोई दिक्कत नहीं है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। इधर हम इसको बहुत हल्के से, कोई प्रेशर देना नहीं है, नहीं तो ख़राब हो सकते हैं ये जो लैंप है। तो ये ऑप्शन भी हम क्लीन कर देते हैं, हमने क्लीन कर दिया। और आपको ध्यान पर रखना होगा कि इधर आ, कोई डस्ट ना रहे, नहीं तो scanner का जो क्वालिटी है वो ख़राब हो सकते हैं, डैमेज हो सकते हैं। तो अब हम दोबारा क्या करेंगे, इसको असेंबल कर देंगे, ठीक है ना। तो असेंबल क्या बहुत ही ईजी है, जिस तरह हमने ओपन किया था उसी तरह हम इसको लगा देंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह हम, और आपको ध्यान पे रखना होगा कि जिस जिधर एक केबल है ना, केबल को पहले से इधर बाहर निकलना है, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, हर एक स्क्रू को इधर लगा देंगे, तो डाल देते हैं हर एक स्क्रू, टाइट भी कर देते हैं।
इस तरह हर एक स्क्रू आप लोग टाइट कर लीजिएगा, ठीक है। और ठीक से करना होगा। आ, एक बात ध्यान पे रखना होगा कि जब आप लोग इसको असेंबल करते हैं तो अगर ठीक से नहीं बैठा ये ऑप्शन स्कैनर का, ये ग्लास का जो पार्ट है ये ठीक से नहीं बैठा तो स्कैनर जब मूव करेगा ना तो वो ठीक से मूव नहीं होगा या अटक जाएगा बीच में। तो आपको ध्यान पर रखना होगा कि बीच में कोई स्कैनर ठीक से मूव करे, उसमें कोई दिक्कत ना आए, तो वो भी ध्यान पे रखना होगा। जब ज़बरदस्ती मत कीजिए, नहीं तो ये जो स्कैनर का जो ग्लास है ये क्रैक हो सकते हैं बीच में, अगर टूट गया या क्रैक हो गया ना तो इसको चेंज करना पड़ेगा और वो महंगा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये जो मैग्नेट है फिर से इसको असेंबल कर देंगे और इधर इसको लगा देंगे। और अब ये जो डिस्प्ले है, डिस्प्ले ये पार्ट हम डिस इसको हमने कनेक्ट कर दिया और इसको डिस्प्ले आ जाए इसलिए हमने कनेक्ट कर दिया। ये देखिए इजी है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, इजी है। और एक स्क्रू इधर जुड़े रहते हैं एक स्क्रू के साथ, वो हम इसमें फिर से स्क्रू को टाइट कर देंगे। ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन स्टेप बाय स्टेप देखना होगा। तो दोस्तों आप लोगों को हर एक वीडियो में हम बोलते हैं, स्टिकर को भी हमने इधर चिपका दिया दोबारा। तो दोस्तों हम एक बात बोलते हैं, स्क्रिप्ट करके मत देखिए मेरे वीडियो। आप लोग अगर ठीक से देखते हैं ना तो मेरे को कोई कमेंट नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों अगर आपको कोई दूसरा कोई कुछ पूछना है, जानना है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स से लिख सकते हैं, पूछ सकते हैं, हम आपको उत्तर देंगे, ठीक है ना, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग कोई दूसरा कोई प्रॉब्लम फेस कर रही है, ये प्रॉब्लम नहीं है। और ये जो ऊपर का जो ऑप्शन है ना, इसको भी हम थोड़ा क्लीन कर देंगे कि इधर अगर कोई डस्ट या कुछ ना रहे, जितना क्लीन रहेगा उतना वाइट पेज, उतना अच्छा पेज प्रिंट आउट होगा। क्योंकि जब स्कैन करते हैं ना, स्कैन तो इधर वाइट पेज देने का ये ऑप्शन है, एक कारण है कि जो पेज हम देते हैं वो सही ढंग से वही सेम टू सेम कॉपी करके बाहर आ जाए। इसलिए बहुत दिन यूज़ करने के वजह से कभी-कभी क्या होता है कि हम देखते हैं कि कई सारे प्रिंटर में इस तरह का ऊपर में जो बहुत सारा डस्ट रहते हैं तो ये लोग क्लीन नहीं करते। आप लोग क्लीन कर सकते हैं, ठीक है ना, इधर आपको क्लीन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक प्रिंट आउट लेके देखेंगे, मतलब इसमें कॉपी करके देखेंगे, ठीक है ना। सिस्टम में लगाने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऐसा बहुत सारा यूज़र्स है, बहुत सारा दोस्त है कि जो लोग सिर्फ इसको एज ए ये printer को एज ए जेरोक्स मशीन की तरह अब यूज़ करते हैं। तो उनके पास तो सिस्टम है नहीं, ना लैपटॉप ना डेस्कटॉप, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप इस तरह आप जो प्रॉब्लम है आपको खुद ही आप रिपेयर कर पाएंगे। तो दोस्तों देखिए वही printer है, तो देखिए अब कॉपी निकल चुके हैं, कॉपी में भी सेम है। तो देखिए ये ओरिजिनल कॉपी था, बैक में हमने प्रिंट किया, कॉपी निकाला तो वो भी सही है। तो इस तरह ये देखिए ना कोई डैमेज, इतना छोटा से छोटा लेखा भी देखिए neat and clean and depthness जो है बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया है। हमें तो बहुत अच्छा लगता है क्योंकि एक्चुअली ये जो printer है ना, printer ही बहुत अच्छा है। HP ने एक बहुत बढ़िया काम किया है कि इस तरह का printer दे के कस्टमर को इतना कम दाम में इतना अच्छा printer है, बहुत अच्छा printer है और बहुत क्वालिटी भी अच्छा है, इसका प्रिंटिंग कॉस्ट जो है वो भी अच्छा है, हमें बिल्कुल तो अच्छे लगते हैं। तो फिर एक दूसरा एक कॉपी करके हम देखते हैं। आप लोग चाहे तो ये डार्कनेस ज़्यादा या कम कर सकते हैं, ठीक है। तो फिर से हम और एक बार कॉपी करके आप लोगों को दिखाएंगे कि फिर से क्या हो रहा है। पहले क्या हो रहा था कि आपका जो लेफ्ट साइड में दो इंच के आसपास ये लाइट प्रिंट हो रहा है, एक ही पेज में दो, दो टाइप का, आधा लाइट आधा डार्क, ठीक है ना। अब देखिए जितने बार जितना प्रिंट हम कॉपी करेंगे उसमें सेम आ, आ रहा है। इसका मतलब आपका जो printer है वो आप खुद ही रिपेयर कर पाएंगे। दोस्तों ये प्रॉब्लम जो है ना, ये हम खुद क्रिएट नहीं करते, कस्टमर लेके आते हैं, हम इसको रिपेयर कर देते, दिखाते। अगर आप खुद इसको रिपेयर करके यूट्यूब में डालेंगे तो ये अलग बात है, लेकिन ये जो है ना एक्चुअल प्रॉब्लम है, ठीक है। वो आपको यूट्यूब में इस तरह का वीडियो नहीं मिलेगा, तो बी केयरफुल। तो देखिए साइड में रख के हमने आपको दिखा देते कि कितना फ़र्क है। तो देखिए ये जो देखिए पहले वाला कैसा था और अब क्या है आफ्टर सर्विस। ये देखिए ये बिफोर सर्विस का था, देखिए दो इंच के आसपास light and dark dual combination का प्रिंट आउट हो रहा था।
হ্যাঁ সুন্দর করে একটা সাইড করে শুনতে গেল তুই প্রতিদিন তোর এক কথা বলতে হয় কেন? হ্যাঁ?
तो दोस्तों देखिए, इस तरह आप अपना printer खुद repair कर पाएंगे बिना कोई पार्ट चेंज किया बगैर। ये देखिए ठीक हो गया। तो इसी तरह वीडियो आपको मिले इसलिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो don't forget it my channel. Thank you for watching and जय हिंद, नमस्कार।